Hello friends, welcome to my YouTube channel. National investigation agency, आप सभी ने national investigation agency का नाम तो सुना होगा। तो आज हम इस वीडियो में NIA यानी national investigation agency के बारे में ही जानने वाले हैं। जैसे कि NIA kya hai, NIA ka gathan kab hua, इसका निर्माण कब किया गया, स्थापना, NIA का मुख्यालय कहाँ पर है, headquarter and branch offices of NIA, NIA के branch offices कहाँ कहाँ पर हैं। सो ये सारे पॉइंट्स हम इस वीडियो में कवर करेंगे। अगर आप NIA के बारे में नहीं जानते हैं, आपने नाम नहीं सुना है या आपने सुना है लेकिन इसके जो पॉइंट्स हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं आपको ये नहीं पता है, वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियोस के लिए बेल आइकन का ऑल ऑप्शन को भी प्रेस कीजिएगा, जिससे मैं जब भी वीडियो अपलोड करूंगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल सकेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं NIA kya hai। NIA का full form होता है national investigation agency, जिसको कि शॉर्ट में NIA कहते हैं और हिंदी में हम इसको rashtriya janch agency भी कहते हैं। अब बात करेंगे NIA ka gathan kab hua। NIA का गठन 31 दिसंबर 2008 को हुआ। 2008 में जब मुंबई में आतंकवादी हमला हुआ तब उसके बाद ये NIA का गठन किया गया 31 दिसंबर 2008 को। इसका गठन जो किया गया है उसका जो मेन उद्देश्य है मुख्य रूप से भारत में आतंकवाद को समाप्त करने के लिए किया गया है। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे NIA का मुख्यालय कहाँ पर है। NIA का जो हेडक्वार्टर है, मुख्यालय है, वो है न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली में NIA का मुख्यालय है। अब हम बात करेंगे ऑल ओवर इंडिया में इसकी जो ब्रांचेज हैं, कितनी ब्रांचेज हैं और कहाँ कहाँ पर हैं। तो NIA की जो ऑल इंडिया में ब्रांचेज हैं वो 12 ब्रांचेज हैं टोटल, एंड इनके नेम हैं, फर्स्ट है इसमें NIA hyderabad, NIA Guwahati, Kochi, Lucknow, Mumbai, Kolkata, Raipur, Jammu, Chandigarh, Ranchi, Chennai and Imphal. ये 12, अ, ऑफिस, ये branch offices है NIA के जो कि ऑल इंडिया में है। तो जब भी अगर आप NIA में भर्ती होते हैं तो आपकी जो पोस्टिंग का रहता है तो वो इनमें से कहीं भी यानी ऑल ओवर इंडिया में आपकी जो ये ब्रांचेस है वहाँ पर आपकी पोस्टिंग कर दी जाती है।
NIA में अलग अलग पोस्ट होती हैं जिनके लिए रिक्वायरमेंट भी अलग अलग होती है, तो आप अपनी क्वालिफिकेशन, एज लिमिट के अकॉर्डिंगली जिस भी पोस्ट के लिए एलिजिबल होते हैं आप अप्लाई कर सकते हैं। इसकी भर्ती से रिलेटेड जो अपडेट आप इसकी ऑफिशियल साइट पर चेक कर सकते हैं या एसएससी की साइट पर आप चेक कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, सो आज के इस वीडियो में हमने national investigation agency के बारे में बात की है। अगर आप चाहते हैं कि NIA से रिलेटेड जो पोस्ट हैं वो डिटेल वीडियो अगर आप चाहते हैं, डिटेल पोस्ट कौन-कौन सी हैं, क्या रिक्वायरमेंट रहती है, भर्ती कैसे होती है, सैलरी क्या रहती है, तो आप comment कर सकते हैं, मैं वीडियो अपलोड करूंगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऑल ऑप्शन को प्रेस कीजिएगा, वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सकेंगे। Thank you.